परवत निर्मार के बाद अगला अध्या है भूकंप इसमें हम भूकंप से समंधित भूकंप उत्पन कैसे होता है भूकंप का मापन कैसे होता है भूकंप के दुरान कौन-कौन सी तरंगे उत्पन होती है इसके लोगा प्रित्वी पर भुकम्प की पेटियां कहां कहां पर है किन-किन पेटियों के सारे भुकम्प ज़्यादा आता है और भुकम्प का कारण क्या होता है इन सभी बातों का हम इस अध्याय मध्यन करेंगे भुकम्प के आम तोर पर दो कारण माने जाते हैं पहला कारण है प्राकृतिक प्राकृतिक कारण और दूसरा है मानाव निर्मित या मानवी कारण प्राकृतिक कारण मानवी कारण प्राकृतिक कारण क्या है भुकम के प्राकृतिक कारण में किन-किन बातों को सामिल किया जा सकता है पहला प्राकृतिक करण में जो चीज़ सामिल की जाती है प्लेटों के मद्ध प्लेटों के मद्ध विवर्तनिक विवर्तनिक क्रियाएं मतलब प्लेटों का अपसरण अथवा अभिसरण हम प्राकृतिक करण बता रहा है दूसरा जब जौला मुखी क्रिया होती है और विस्फोट होता है धरातल पर लावा अचानक से जलवाश्ट के साथ विस्फोट के साथ बहार निकलता है तब भी धरातल पर कमपन हो जाता है उस कमपन को भी हम भुकम कहते हैं तो दूसरा करण हो सकता है जौला मुखी क्रिया जो भुगरविक चटाने होती है उनमें तनाव होता रहता है तनाव के बाद वे टूट सकती है जो भुगरविक चटाने है जैसे वलन की क्रिया कहीं पर हो रही है कहीं चटानों में वलन की क्रिया हो रही है तो वलन के दोरान वो तूट सकती है तूटने के बाद वो फिर से संतुलित होती है यानि जटका मिलता है तूटी फिर अपने स्थान पर आ जाती है जो जटका होता उस दोरान भी उर्जा निकलती है और धरातल से ठक्रा जाएगी उस उर्जा को हम तरंग कहते हैं आप जानते हैं भुकम्पी तरंग तो जब चटटाने अचाना से चूटकर फिर से संतुलित हो जाती हैं तो उस दोरान भी भुकम्पा जाता है तो यानि चट्टानो द्वारा भूगर्भीक चट्टानो द्वारा संतुलन इस्थापना का प्रयास चौथा करण हो सकता है कुछ भूगर्भीक गैसें होती है भूगर्भीक गैसें भूगर्भीक गैसों का फैलाओ भूगर्भीक गैसों का फैलाओ भूगर्भीक गैसों का जब फैलाओ हो जाता है उनका कहीं अचानक से संचेन हो जाता है तो वहाँ पर वे गैसें वे स्फोट के साथ बाहर निकलने का प्रयास करती हैं इससे भी धरातल पर भुकंप आ सकता है यह मुखी रूप से चार करण है जिनके चलते भुकंप आ सकता है प्लेटो के मद्विवर्थनिक क्रिया जौलम्खी क्रिया चट्टानो दोरा संतुलने स्थापना का प्रियास और भुगर्वी गैसों का फैलाव इनकी व्याक्यां हम थोड़े दिर में करेंगे भुकंप की पेटियों को पढ़ते समय है ना मानवी करण क्या है वास्तों में मानवी करण प्राकृतिक करणों से अलग नहीं है इनसान में इतनी छमता नहीं कि भुकंप ला दे लेकिन मानवी करणों में इनसानों की वो क्रियाय सामिल है जो ना प्रभावित हो जाता है जन जीवन ठप हो जाता है नुकसान होता है तो भुकंप आपदा कहलाता है लेकिन अगर अंटार कटिका में भुकंप आपदा है तो वो आपदा है तब वो आपदा नहीं है तो मानो निर्मित भुकंप से समंध भुकंप आपदा से है तो जब भुगर्भिक द्रिष्टी से अस्थिर छेत्रों में इंसान सडक बनाएगा, पुल बनाएगा, रेल मार्ग बनाएगा, बड़े-बड़े बाधों का निर्मार करेगा, बड़े-बड़े जलाशय निर्मित करेगा तो जब भुगर्भिक द्रिष्टी से अस्थिर छेत्रों में इंसान पुल, सडक, रेल मार्ग, जलाशय बाधों का निर्मार करेगा, तो जब वहां कभी भुकंप आएगा, तो मानो दोरा निर्मित ये सरचनाएं धोरस्त हो जाती हैं, है न, इसे हम कहते हैं माननी करण, या जैसे उत्तराखंड में हिमालय भुगर्भिक द्रिष्टी से अस्थिर छेत्र है, हिमालय भारत के भुगर्भिक, भारत के भुकंपी छेत्रों को पांच जोन में बाटा गया है, इनमें से सबसे ताकतवर जोन कौन सा है भुकंप की द्रिष्टी से सबसे समय द्रिष्टी चेतर है पांचवा, पांचवा चेतर है हिमालय, हिमालय को भुकम जो उन पांच में रखा गया है, ये सबसे खतरनाक चेतर है भुकम की दिश्टे से, इनसान ने हिमालय पर नदियों का पानी रोक कर बहुत सारे बाद बना दी है, अब अगर नेपाल की तरह टिहरी के पास भ चूटेगा, क्यों? क्योंकि उसे व्यग्यानिक तरीके से चट्टानों का अध्यान करके बनाए गया है, ठीक है, इंजिनिरिंग का कमाल हो सकता है, लेकिन भुकम की ताकत का अंदाजा इनसान नहीं लगा सकता, तो अगर वहाँ बाद है, टेरी बाद चूटा, तो बाद क जाएगा, तो ऐसी घटनाव को हम मानो निर्मित भुकम करते हैं, मानवी कारण, है ना, तो भुगर्भीक दिर्श्टे से अस्तिछ हित्रों में बाद, पुल, सड़क मार, रेल मार का जब निर्मार होगा, तो इंसानी जन जीवन उससे बहुत आसानी से प्रफावित हो जा इस अंदर में, रीड महोदे का प्रत्यास्थ पुनस्चलन सिधान्त, मतपोण है जो कि पूछा जा सकता है, कि प्रत्यास्थ पुनस्चलन सिधान्त किसे समंदित है, परवत निर्मार से, जोलम की क्रिया से, भुकंप से, पुछा जा सकता है न, इसी तरह ये भी पुछा जा सकता है कि प्रत्यास्थ पुनस्चलन सिधान्त किसे द्वा ने दिया, रेड महोदे ने दिया था, रेड म वलन की क्रिया होती है तो चटानों में मोड पढ़ने लगते हैं मोड है ना तो रीड महोदे ने बताया कि प्रतिक चटान में तनाव सहने की एक छमता होती है तनाव झेलने की एक सीमा होती है उस सीमा के बाद वो चटान तनाव को झेल नहीं पाएगा और तूट जाएगा को प्रक्रिया में भूकम्पी उर्जा निकल पड़ती किधर? धरातल की तरफ. भूगर्भीक चट्टान है, टूटी, फिर से संतुलित हुई, उर्जा धरातल की तरफ गई. है न? और क्या हो जाएगा? भूकम्प आजाएगा. तो भूकम्प के दौरान उर्जा पैदा होती है, जो चारो दिसाओं में चल पड़ती है. ये ठीक वैसे जैसे गाल पे एक थपड मारा जाए, तो दूसरा गाल भी हिल जाता है. क्यों? क्योंकि उर्जा दूसरे ही तरफ चल पड़ती है. तो उर्जा होती है वो. तो उसी को हम भूकम्पी तरंगे कहते हैं. तो रीड महुदे ने बताया कि प्रतिक चट्टान में तनावस आने की सीमा है, उस सीमा के बाद दो चट्टान टूट जाती है, और पूना अपने स्थान पर आने का प्रयास करती है, इस प्रक्रिया में धरातल पर भूकम्प आ जाता है. भूकम्प आने के ठीक पहले वायुमंडल में रेडान गैसों की मात्रा बढ़ जाती है. यानि अगर भूकम्प वायुमंडल में रेडान गैसों की मात्रा बढ़ रही है, तो सौन में आ जाना चाहिए कि भुकंप आने वाला है तो भुकंप आने का सबसे प्रमुख लक्षड क्या है? जैसे भुकंप पूरवानुमान हम कैसे कर सकते हैं भुकंप का पूरवानुमान नहीं किया जा सकता भुकम का पूरवानुमान अभी इंसानों के लिए एक समस्या है बहुत ही सटीक तरीके से इसका पूरवानुमान नहीं हो सकता है भुकम के पूरवानुमान में कुछ विधियां अपनाई जाती है जैसे रेडान गैसों की मातरा के बढ़ना तो पता लग जाएगा कि वायुमंडल में रेडान गैसे बढ़ रही है तो भुकम पाने वाला है इसके अलावा जो जीव जनतु होते हैं जैसे कुते उनकी हरकतें काफी अजीव हो जाती है भुकम पाने के ठीक पहले जो जीव जनतु होते हैं कुट्टे और आने छोटे छोटे जीव वो अजीव सी हरकत करने लगते हैं जो की उठ पटान लगता है तो उससे भी अनुमान लगाए जा सकता है कि भुकम्प आने वाला है यह कुछ विदियां है जिनमें से वायुमंडल में रेडान गैसों का मापन भी एक विदि है जिनि फोकस भुकम के भुकम से रेलेटर्ड जो भी सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं वह यहाँ पर इसाजा कर रहा हूं भुकम्प मूल जिस इस्थान से भुकम्पी तरंगे पैदा होती हैं जहां से भुकम्पी तरंगे उत्पन होती हैं उसे हम कहते हैं भुकम्प मूल भूकम्प का सबसे पहले अनुभू किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं भूकम्प केंद्र एपी सेंटर उसे हम एपी सेंटर कहते हैं भुकम मूल जहां से भुकम पी तरंगे उत्पन होती है और जहां धरतल्प से पहले टकराएंगे उसे हम भुकम केंदर कहते हैं भुकम के दोरान भुगर्ब से जो उर्जा उत्पन होती है भुकम के दोरान जिने हम तरंग कहते हैं भुकम के दोरान भुगर्ब से जो उर्जा उत्पन होती है यानि भुकम मूल से जो उर्जा बाहर की तरफ निकलती है उसे हम प्रत्यास्थ उर्जा कहते है प्रत्यास्थ और्जा है ना भुकम्पी और्जा को भुकम्पी तरंगे भी कहते हैं भुकम्पी तरंगे भुगर्ब से निकलने के बाद अलग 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 दिसान में चल पड़ती है भुकम्पी तरंगे मुखी रुप से तीन प्रकार की होती है इनमें से पहला है बुकंपी तरंगे तीन प्रकार की होती है पहला है प्राथमिक तरंगे इन्हें हम प्राइमरी वेब्स कहते हैं दूसरा है गौर तरंगे इन्हें हम सेकेंडरी वेब्स कहते हैं और तीसरा है धरातली तरंगे धरातली तरंगे धरातली तरंगों को सर्फेस वेब्स की कहते हैं सर्फेस वेब्स या लॉंग पीरियड वेब्स तो चुकि इन्हें लॉंग पीरियड वेब्स कहते हैं क्यों क्यों वो धीमे धीमे चलती है धीमे धीमे जरूर चलती है धरातली तरंगे सबसे मंद गतिकी होती है इन तीनों के बारे में बता रहा हूँ इनमें से सबसे मंद गतिकी धरातली तरंगे होती है इसलिए बहुत समय लेती हैं कहीं पहुंचने में धीरे धीरे चलती हैं मंद होती हैं धीरे धीरे चलती हैं इसलिए बहुत देर में किसी स तरंगे भी कहते हैं प्रात्मिक प्राइमरी पी सेकेंडरी एस और लॉंग पिरियड एल भुकमपी तरंगे तीन प्रकार की होती हैं सबसे पहले हम अध्यन करेंगे पी तरंगों का इन्हें हम प्राइमरी इसे हम पी तरंगे भी कहते हैं प्रात्मिक तरंगों को हम पी अनुदैर्धी होती हैं यह अनुदैर्धी तरंगे हैं यानि यह ध्वनी तरंगों के समान चलती हैं यह ध्वनी तरंगों के समान चलती हैं अनुदैर्धी तरंगे हैं इसलिए ध्वनी तरंगों के समान चलती हैं भुकम्पी तरंगों में सबसे तीवर गती सरवाधिक तीवर गती तीनों प्रकार के भुकमपी तरंगों में सरवाधिक तीवर गती प्रातमिक अर्थाथ पी तरंगों की होती यानि इनकी गती बहुत तीवर होती है और ये बहुत जल्दी कहीं पर पहुंच जाती है पी तरंगों की खास बात है कि ये पदार्थ के ठोस माध्यम और तरल माध्यम ये पदार्थ के ठोस माध्यम और तरल माध्यम दोनों से होकर गुजर सकती है पी तरंगे ना केवल मेंटल में बलकि पृत्वी के कोर में भी संचलन कर सकती है इन तरंगों की खास बात है कि ये पृत्वी के कोर में भी संचलन कर सकती है हलाकि कोर में इनकी गती थोड़ी मंद हो जाती है हमने बताया कि तीनों तरंगों में सबसे तीवर तरंगे पी तरंगे हैं ये कोर में भी संचलन कर सकती है लेकिन कोर में जाने पर इनकी गति थोड़ी मंद हो जाती है ये आपने पढ़ा प्राथमिक तरंगों के बारे में अब हम देखते हैं secondary तरंगों की क्या विश्यस्ता है secondary तरंगे S S तरंगे अनुपरस्थ तरंगे होती है यह अनुपरस्थ तरंगे होती है जो प्रकास तरंगों की भाती चलती है P तरंगे धोनी तरंगों की भाती चलती है अर्थात यह अनुदैर्थ तरंगे है जबकि S तरंगे प्रकास तरंगों की भाती चलती है इसलिए अनुपरस्थ तरंगे होती है S तरंगों की एक खास विश्यस्ता है कि ये परदार्थ के केवल ठोस केवल ठोस माध्यम में ही संचलन कर सकती है यानि केवल ठोस माध्यम में ही चल सकती है पाया गया है कि पृत्वी के नीचे 30 किलो मेटर की गहराई पाया गया है कि पृत्वी के नीचे 3000 किलो मेटर की गहराई के बाद नीचे ये प्रवेश नहीं कर पाती है जब ये नीचे जाती है तो 3000 km की गहराई के बाद ये तरंगे विलुप्त हो जाती है या फिर ये मोड़ जाती है फिर से सता की तरफ नीचे जाती है 3000 km गहराई तक पहुंचती है फिर सता की तरफ मोड़ जाती है मतलब ये कोर में प्रवेश नहीं कर पाती है कोर में ये तरंगे पूरी तरह से अनुपस्थित है कोर में इन तरंगों की पूरी तरह से अनुपस्थित है चोकि हमें पता है कि ये तरंगे के वल ठोस में ही संचलन कर सकती है और चुकि कोर में ये तरंगे पूरी तरह से अनुपस्थित हैं तो इससे हमें ये पता चलता है कि क्या पता चलता है एस तरंगों से हमें ये पता चलता है एस तरंगे कोर में अनुपस्थित हैं जब भुकंपी तरंगे भुकंप मोल से उत्पन होती है और धरातल से टकराती है तो उनके टकराने के बाद इनकी उत्पत्ती होती है धरातली तरंगे सबसे अंत में उत्पन होती है जब भुकंपी तरंगे भुकंप मोल से उत्पन होती है और धरातल से टकराती है तो उनके धरातल से टकराने के बाद जब धरातल पर तरंगे चलना सुरू कर देती है 36 रूप में तो उन तरंगों को हम धरातल पर चलने वाली तरंगों को हम धरातली तरंगे कहते है धरातली तरंगों की खास बात यह है कि ये बहुत ही धीमी गति से चलती है इसलिए किसी भी स्थान पर ये बहुत ही देर से पहुंचती है यानि कहीं भी पहुंचने में ये बहुत समय लेती है इसलिए लोंग पिरियेड वेब्स कहते हैं लेकिन देर से जरूर पहुंचती है धीमी जरूर होती है लेकिन चुकि ये तरंगे धारातल पर चलती है तो आपसे प्रस्ण पूछा जाएगा कि PSL तरंगों में सबसे विनाशकारी तरंगे कौन सी होती है L तरंगे ये सबसे विनाशकारी तरंगे होती, यानि इंसानों पर सबसे बुरा प्रभाव इसी तरंगा पढ़ता है, L तरंगा मानो जनजिवन जो ठप हो जाता है, L तरंगों के चलते होता है, clear? पिर, जिस भुकंप मापी यंत्र से, या जिस यंत्र के माध्यम से भुकंप को मापा जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? सीस्मोग्राफ कहते है जिस सम्यदन शील यंत्र के माध्यम से भूकंप को मापा जाता है उसे हम सीस्मोग्राफ कहते है सीस्मोग्राफ के तीन स्केल है सीस्मोग्राफ के तीन स्केल है पहला फेरल स्केल फेरल या रासी इसे रासी भी कहते है फेरल या रासी स्केल, दुसरा मरकेली स्केल और तीसरा है रिक्टर स्केल वास्तों में ये तीनों सिस्मोग्राफ हैं क्योंकि ये तीनों भुकम्प मापते हैं तो भुकम्प जिस सवेदर्शिल यंत्र के माध्यम से भुकम्प को मापतों से सिस्मोग्राफ केते हैं और सिस्मोग्राफ के तीन स्केल हैं फेरल यारासे स्केल, मरकेली स्केल और रिक्टर स्केल इन में से सबसे महत्पूर्ड रिक्टर स्केल है रेक्टर स्केल के माध्यम से फिलाल भुकंप को मापा जाता है आधने क्योग में ये सबसे सुध रुप में भुकंप को मापता है रेक्टर स्केल वास्तों में भुकंप मापन की गड़िती विधी पर आधारी थे वहीं मरकेली स्केल अनुभाव विधी पर आधारित है मरकेली स्केल जहां अनुभाव विधी पर आधारित है वहीं रिक्टर स्केल गड़ती विधी पर आधारित है रिक्टर स्केल पर 0 से लेकर 10 तक अंक होता है रिक्टर स्केल पर 0 से लेकर 10 तक अंक होता है यानि रिक्टर स्केल जीरो से लेकर दस अंकों तक भुकम पी तीवरता को मापता है रिक्टर स्केल पर भुकम पी तीवरता जीरो से लेकर दस अंकों के बीच मापी जाती है Richter scale की खास बात ये है कि इस पर दर्ज प्रतेक अंक, प्रतेक अगला अंक, पिछले अंक की तुलना में 10 गुना तीवर होता है Richter scale पर 10 तक अंक हैं लेकिन अभी 10 तक का भुकम्प नहीं मापा गया है अच्छा पृत्वी पर ऐसे स्थान हो सकते हैं जहां पर एक समान भुकम्प आया मा लेते हैं, यहां पर 6 तीवरता का भुकम्प आया, यहां भी 6 तीवरता का भुकम्प आया यहाँ भी 6 तीवरता का भुकम पाता है यहाँ भी 6 तीवरता का भुकम पाता है और यहाँ भी तो यह सभी रेक्टर स्केल पर 6 तीवरता वाले भुकम पाता है तो इन सभी को मिलाने वाली जो रेखा है उसे हम क्या कहते है आईसोसिस्मल इसे हम आईसो सिस्मल लाइन कहते हैं पृत्थी पर समान भुकम्पी तीवरता वाले इस्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं आईसो सिस्मल कहते हैं ये तो समान भुकम्पी तीवरता वाले अब इसमें थोड़ा सा संसोधन कर देते हैं अब समान तीवर्ता की साथ से नहीं देखते हैं अब ये सभी स्थान है पहला स्थान है ये दूसरा स्थान है ये तीसरा हम तीवर्ता नहीं लिख रहे हैं हम इस्थानों की संख्या लिख रहे हैं यह चौथा इस्थान है और यह पाच्वा इस्थान है आप कल्पना करिए कि इन सभी जगहों पर एक साथ भुकम पाया एक साथ यहाँ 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 यह सभी छेत्र एक ही साथ भुकम से प्रभावित हुए क्लियर इस्थानों को मिलाने वाली रेखा को होमोसिसमल कहते हैं, होमोसिसमल लाइन कहते हैं, प्रिथ्वी पर एक समान भुकमपी तीवरता वाले इस्थानों को मिलाने वाली रेखा को आईसोसिसमल लाइन और प्रिथ्वी पर एक साथ भुकम से प्रभावित होने वाले इस्थानो को मिलाने वाली रेखा को होमोसिसमल लाइन कहते हैं वास्तों में प्रित्वी पर जो भी इस्थल भूपटल पर जो भी इस्थल भूकम से प्रभावित हैं वास्तों में भूगर्भी करूप से आस्थिर छेत्र होते हैं भूगर्भी करूप से प्लेट किनारों के ऊपर इस्थित हैं या तो ये इस्थल ब्रंश, घाटियों के साथ साथ पाए जाते हैं भुकंप वही आता है जो छेतर भुगरभी के रुप से अस्थिर हैं मुख्य रुप से हो सकते हैं पहला, या तो ये प्लेट किनारों के ऊपर इस्थित हैм या तो रिफ्ट वैली यादि ब्hrंश घाटियों के साथ साथ प्हाल होते हैं ध्रातल पर भुकम्पी छेत्रों की पहचान की गई है कि कौन कौन से छेत्र भुकम्पी द्रिश्ट से ज़्यादा सवधर्शिल है ऐसे छेत्रों को भुकम्पी पेटियां कहते है तो मुख्य रुप से ऐसे तीन पेटियों की पहचान की गई है तीन भुकम पिये पेटियां पहला है इन में से प्रशान्त महसागरी तटिय पेटि जो प्रशान्त महसागर का दोनों तट है पूरी तट और पस्मी तट वही भुकम पाते हैं इसलिए से हम कहते हैं प्रशान्त महसागरी तटि पेटि दूसरी है मध्य महाद्वीपी पेटि और तीसरी है मध्य अटलांटिक पेटि चोथे छेत्रों हम अन छेत्रों को रख सकते हैं तो भुपटल पर भुकम पी दिरिश्टी से सवेदनशील तीन पेटियों की पहचान की गई है यानि ये भुकम पी छेत्र तीन पेटियों के सहारे मिलते हैं प्रशान्त महसागरी तटी पेटी मद्ध महाद्विपी पेटी और तीसरा है मद्ध अट्लांटिक पेटी और चोथा है अन छेत्री बिखरेवे हो सकते हैं इसके अंतरगत 63 पृष्ट भुकम पाते हैं इसके अंतरगत 21 पृष्ट भुकम पाते हैं यानि सबसे ज़्यादा भुकम कहाते हैं प्रशान्त महसागर के पूर्वी और पस्मी तट के सहरे आते हैं उसके बाद मद्ध महाद्विपी पेटी के सहरे आते हैं ये पेटियां कहा हैं इनका अध्यन करने के लिए हमें मैप खोलना पड़ेगा प्रशान्त महसागरी तटी पेटी ये है प्रशान्त महसागर का पस्मी तट और ये है प्रशान्त महसागर का पूर्वी तट आप ध्यांस देखिए तो प्रशान्त महसागर का पूर्वी तट क्या हो रहा है प्लेटों के मद्ध अभिसरण हो रहा है यह अभी सरण Pacific Plate और Eurasian Plate के मद्धे हो रहा है प्रिटे तकरा रही है, पूरी प्रशान्त महासागरी में देखते है यहाँ पर Pacific Plate और American Plate आपस में तकरा रही है एक तरफ Pacific Plate है और American Plate यानि पूरी की पूरी पुरी प्रशांत महासागरी तटी पेटी में आने वाले भुकम्प का सम्मंद किसे है? प्लेटो के मध्य अभिसरण से है कैसे लिखेंगे? प्रशांत महासागरी तटी पेटी प्रसांत महासागरी तठी पेटी में दुनिया में सरवाधिक 63 प्रसद भूकम की घटनाय होती है इस भूकम्प पेटी में आने वाले भूकम्प का संबंद प्लेटों के मध्य अभिसराण से है आपसे अगर यह कथन दे दिया जाए कि प्रशांत महासागरी तटी पेटी में आने वाले भुकम का सम्मंद प्लेटों की मद अपसराण किरिया से है, नहीं, गलत होगा वो सेंटेंस, इस पेटी का सम्मंद भुकम प्लेटों की मद अपसराण किरिया से है, ठीक है, इस पेटी में पूर्वी तट पर देखें, प् इसी टकराव और रगड के चलते भुकम पिहाँ पर उत्पन होता है यहाँ पर नजका प्लेट दक्षिन अमेरिकी प्लेट के नीचे प्रवेश कर रही है पूरी प्रशांत महसागर में नजका प्लेट दक्षिन अमेरिकन प्लेट के नीचे प्रवेश कर रही है जहाँ पर ये रगड़ खाती है ये प्लेट नजका प्लेट जहाँ भी दक्षिन अमेरिकी प्लेट के साथ रगड़ खाती है वहाँ पर हलचल उत्पन होती है भुकम्पी तरगे उट चलती है कहाँ पर धरातल की तरव तो ये अभिसरन क्रिया का प्रड़ा में सबसे ज़्यादा भुकम पिहीं पर आते हैं पूर्वी प्रशांत महासागरी तटी पेटी में अगर पूर्वी तट पर हम देखें तो यहाँ पर चिली तट, पेरु तट, अमेरिका में कैलिफोर्निया और अलास्का तट, आप प्रशांत महासागरी तटी पिटी का ध्यन कर रहे हैं यहाँ पर पूर्वी तट पर चिली तट, पेरु तट, कैलिफोर्निया तट और अलास्का तट के सारे भुकम के भीशन जट के आते हैं वहीं परस्वी प्रशांत महासागरी में जापान दीस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस केप वर्डे केप वर्डे से जो लाल रेखा आप देख रहे हैं वुमध्य सागर आलस परवत काकेसस परवत कैस्पियन सागर भारत में हिमाले परुती छेत्र दक्षण पूरी एसिया के जो दीफ हैं वहां से होते हुए ये लाल लाइन कहां मिल गई है प्रसांत महसागरी प वह कंपी पेटी है वहां पर जाकर मिल गई है यानि और यहां पर अभिसरण हो रहा है कि अपसरण हो रहा है आप देखिए उत्तर में यूरेशियन प्लेट है दक्षण में अफ्रीकन प्लेट है यानि यहां पर यूरेशियन प्लेट के नीचे अफ्रीकन प्लेट प्रवि कर रही है यानि यह पूरा छेतर African Plate और Indian Plate उत्तर की ओर प्रवाहित हो रहे हैं और Eurasian Plate से टकराकर नीचे परवेश कर रहे है हमने कहा था कि धिरे धिरे आफरीका, अफरीकन प्लेट यूरेशिया के नीचे घुश जायेगा तब यूरेशिया यानी यूरोप तिब्वत की पठार की तरह उचा हो जायेगा ये नीचे परवेश कर रहा है यूरेशिया के नीचे इसलिए भुमद्च सागर में क्या पाय जाते हैं जोला मुखी पाए जाते हैं तो मद्य महाद्वीपी भुकम्पी पेटी का समंध भी प्लेटों के मद्य अभिसरण करिया से है इसके पस्मी छेत्र में यूरेशियन प्लेट और अफेरीकन प्लेटों के मद्य अभिसरण हो रहा है और इसके पूरी च्法 में, यूरेशियन प्लेट और इंड़ो प्लेट के मध्य अभितर क्रिया हो रही है यानि यह पूरी भुकम्पी पेटी मध्य महादुपी पेटी करती है क्योंकि महादीफों से उकर गुजरती है देखें तो इस पूरी मध्य महादुपी भुकम्पी पेटी का समंध भी प्लेटों के मध्य अभीसरण क्रिया से है clear के दीपों के सहारे गुजरते हुए प्रशान्त महासागरी पेटी में जाकर मिल जाती है फिर से भूकम्प की मद्ध महाद्वीपी पेटी के पोड़े से प्रारम होकर अट्लांटिक महासागर भूमद्ध सागर को पार करती है इसके बाद आल्स परवत, काकेसस परवत कैस्पियन सागर हिमाले परवत को पार करते हुए दक्षिर पूर्वी एशियाई देशों तक पहुंचती है दक्षिर पूर्वी एशिया के दीपों तक पहुंचती है इसके बाद यह आस्ट्रेलिया के उत्तर में प्रशान्त महासागरी 30 पेटी से जाकर मिल जाती है यानि ये पूरा छेतर भुगंप की दृष्टि से सवेदंशील है इस भुगंपी छेतर में वलित परवत रास्ते में पाय जाते हैं कौन-कौन से वलित परवत हैं? आल्स परवत, काकेसस परवत, किर्थार रेंज, किर्थार रेंज पाकिस्तान का सुलेमान रेंज और किर्थार सुलेमान हिंदुकुष परवत, हिमालय परवत ये सभी परवत इसी मद्य महाद्यपी भुकम की पेटी में इस्थित है यानि नमीन वलिद परोतों का छेत्र है ये अब इस तरह क्रिया के प्रेडाम सुरूपी इन वलिद परोतों का उठान हुआ है और इसलिए इन वलिद परोतों के नीचे भुकंप के केंद्र पाये जाता है भुकंप का मोल पाये जाता है तो भारत का जो भुकमपी छेत्र है भारत का भुकमपी छेत्र पूरा का पूरा भारत का पूरा भुकमपी छेत्र जितना भी है वो सारा भुकमपी छेत्र मध्य महादुपी पेटी के अंतरगत ही शामिल आउसे पूछा जाएगा कि भारत का भुकमपी छेत्र किस भुकमपी पेटी में शामिल है प्रशांत महासागरी तटी पेटी मद्य अट्लांटिक पेटी या मद्य महादुपी पेटी तो भारत का भुकम्पी छेत्र मद्य महादुपी पेटी के नतरगत सामिल है भारत का सरवाधी भुकम्प से प्रभावी छेत्र हिमालय भुकम्प जोन पांच में सामिल है यानि ये सबसे ज़्यादा ताकतवर छेत्र भुकम यहीं प्याता है हिमाले के सहरे नेक्स्ट है आपका अच्छा आपने ये देखा कि मध्य महादुपी पेटी में 21 प्रतिसत भुकम पाता है अगला है आपका तीसरा है मध्य अट्लांटिक पेटी मध्य अट्लांटिक पेटी का समंध मध्य अट्लांटिक कटक से है अट्लांटिक महसागर के बीचो बीच प्लेटें दूर हटती है नीचे से लावा निकलता है लावा के जमाव से ही समुद्र के भीतर समुद्र की तली पर परवत जैसी इस्तला क लावा के जमाव से ही इसी मद्ध अट्लांटिक कटक के सहरे हमेशा लावा निकलता रहता है और उसी लावा के जमाव से मद्ध अट्लांटिक कटक का निर्माण हो गया है यानि मद्ध अट्लांटिक भुकंपी पेटी का समन्द मद्ध अट्लांटिक कटक से है अर्थात यह भुकम्प के जटके उत्पन होते हैं तीनु छेत्र में सबसे कम ताकतवर भुकम्प यानि सबसे मंद भुकम्प सबसे कम तीवरता का भुकम्प मद्य अट्लांटिक कटक के सारे आता है मद्य अट्लांटिक भुकम्पी पेटी में कम तीवरता वले भुकम्प आते हैं मद्य अट्लांटिक पेटी उत्तर में यहाँ पे कौन सद्वीप है मद्य अट्लांटिक भुकम्पी पेटी आइसलेंड से प्रारंभ होकर बोवेट द्वीप तक जाती है या पेटी उत्तर में आइस लेंड से प्रारंब होती है और दक्षिण में बोवेट द्वीब तक जाती है लेकिन इस छेत्र में सबसे ज़्यादा भूकम भूमध रेखा के सहरे आते हैं विश्वत रेखा के सहरे इस छेत्र में सबसे ज़्यादा भूकम पाते हैं कुछ आन्य छेत्र हैं, हमने चौथा लिखा था ना, आन्य छेत्र भी भूका पाते हैं, आन्य छेत्र में किसको सामिल के आ सकता है, पूर्वी अफरीका की दरार घाटी, ब्रंश घाटी, अर्थात रिफ्ट वैली, जो पूर्वी अफरीका की दरार घाटी है, वहाँ पे रि अतार चोड़ी होती जा रही है, इसी फैलाव की कारण चुकि है भ्रंधिशन की क्रिया हो रही है, तो भ्रंधिशन के चलते पूरी अफरीका की दरार गाटी में भूकम उतपन होता है। इसके अलमा अदन की खाड़ी से लेकर आरब सागर तक का छेतर, क्योंकि यहां काल्सबर कटक है, तो अदन की खाड़ी से लेकर पूरा आरब सागर तक का छेतर भी भूकम की दिर्ष्ट से सवधनशील है, इसके अलमा एक अन्य भूकम की दिर्ष्ट से सवधनशील छेतर है, जो की काफी ताकतवर छेत्र है वो है अमेरिका का कैलिफोर्निया छेत्र है अमेरिका का जो कैलिफोर्निया छेत्र है ये भुकम की दुष्टे से काफी सवधनसील है लेकिन कैलिफोर्निया जो भुकम्पी छेत्र है कैलिफोर्निया की जो भुकम्पी पेटी है उसका प्लेटों के संगरक्षी किनारे से है। उधारण के लिए कैलिफोर्निया का सेन एंड्रियास फॉल्ट। आपने देखा कि प्लेटों के अभिसरण के चलते अपसरण के चलते है ना तो भुकम्प से जो सवाल पूछे जा सकते हैं वो इतने हैं बचा भारत का भुकम्पी छेत्र और भुकम्प आपदा वो शामिल किया जाएगा अगले अध्या में तब तक के लिए नमस्कार